यह है आकिब भाई जिन्होंने आचार्य नरेंद्र देव नगर रेलवे स्टेशन से नौतनवा दुर्ग एक्सप्रेस ट्रेन का वीडियो बनाकर हमें भेजा और यह है सिद्धार्थ भैया, इन्होंने भी अयोध्या कैंट रेलवे स्टेशन से नौतनवा दुर्ग एक्सप्रेस ट्रेन का वीडियो बनाकर हमें भेजा। यहाँ से देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये देखिए नौतनवा दुर्ग इलेक्ट्रिक लोको से संचालित की जा रही है। वेब सेवन के द्वारा इसका संचालन किया जा रहा है और ये ट्रेन इस समय अयोध्या कैंट की दिशा में जा रही है। काफ़ी समय से इस मौके की तलाश में थे कि कब नौतनवा दुर्ग एक्सप्रेस ट्रेन का इलेक्ट्रिक लोको के द्वारा वीडियो शूट किया जाए। तो आज दोनों भाइयों ने मिलकर एक अच्छा सा प्यारा सा वीडियो शूट किया। आप यहाँ से नज़र डाल सकते हैं, देख सकते हैं फ्रेंड्स। तो ये आचार्य नरेंद्र देव नगर रेलवे स्टेशन पर फ़िलहाल खड़ी हुई है और अयोध्या कैंट की दिशा में जाने को तैयार है। तो अब जैसे कि इलेक्ट्रिक लोको के द्वारा ट्रेनों का संचालन इस सेक्शन पर शुरू हो गया है। हालाँकि अभी भी जो साकेत एक्सप्रेस है, अयोध्या कैंट से एलटीटी के बीच में चलती है, वो अभी डीजल लोको से ही संचालित की जा रही है। उसका नोटिफिकेशन जब भी कभी आएगा या वो इलेक्ट्रिक लोको से जब भी कभी ट्रेन चलेगी तो उसका भी वीडियो हम आप लोगों को ज़रूर दिखाएँगे। यहाँ से देखिएगा। तो नौतनवा दुर्ग एक्सप्रेस train Ayodhya cantt railway station से गुजरती हुई धीमी रफ्तार से। तो थोड़ा सा गलत बोल गया हूँ। ट्रेन रेलवे स्टेशन पर जा रही है, यानी अयोध्या कैंट पर, और दुर्ग की दिशा से आ रही है। आचार्य नरेंद्र देव नगर रेलवे स्टेशन पर भी जो ट्रेन खड़ी थी, वो अयोध्या कैंट की तरफ़ नहीं आ रही थी, बल्कि अयोध्या जंक्शन की तरफ़ जा रही थी, यानी नौतनवा की तरफ़। तो थोड़ी सी मिस्टेक हो गई है, उसके लिए हम क्षमा चाहते हैं। तो सुल्तानपुर की दिशा से देखिए, ये ट्रेन आ रही है, दुर्ग-नौतनवा एक्सप्रेस ट्रेन। और केवल एक समस्या है, एक समस्या क्या, एक कमी रह गई है। फैज़ाबाद से बाराबंकी के बीच में इलेक्ट्रिफिकेशन कंप्लीट होने को, सॉरी, अयोध्या कैंट से बाराबंकी के बीच में। तो जब भी कभी ये सेक्शन कंप्लीट हो जाएगा, सौ किलोमीटर का जो हिस्सा बचा है, तो जिस भी दिशा में ट्रेन कोई भी चलेगी तो वो इलेक्ट्रिक लोको से ही चलेगी, चाहे वो मालगाड़ी हो, चाहे वो सवारी गाड़ी हो, चाहे वो मेल एक्सप्रेस या सुपरफास्ट एक्सप्रेस ट्रेन हो। तो बस अब इंतज़ार है तो अयोध्या कैंट से बाराबंकी के बीच में रेल इलेक्ट्रिफिकेशन कंप्लीट होने का। अगर आप लोग गौर करें तो बाकी के जो सेक्शन है, चाहे शाहगंज से जौनपुर ले लीजिए या अयोध्या कैंट से शाहगंज ले लीजिए या शाहगंज से मऊ जंक्शन रख लीजिए, तो सभी सेक्शन इलेक्ट्रीफाइड हैं और रूट भी खोल दिए गए हैं।
और किसी भी दिशा में अब इलेक्ट्रिक लोको के द्वारा ट्रेनों का संचालन हो सकता है, सिवाय अयोध्या कैंट से बाराबंकी के बीच में। तो जून 2022 तक इंतज़ार करना होगा अयोध्या कैंट से बाराबंकी के बीच में रेल इलेक्ट्रिफिकेशन कंप्लीट होने को। हालाँकि टारगेट तो मार्च 2022 रखा गया है अयोध्या कैंट से बाराबंकी, लेकिन इतने कम समय में ये काम कंप्लीट नहीं हो पाएगा, क्योंकि लगभग लगभग 99 परसेंट फाउंडेशन बनाने का काम भी कंप्लीट हो गया है। इसके अलावा मास्ट लगाने का काम भी कंप्लीट हो गया है। लेकिन अयोध्या कैंट बाराबंकी सेक्शन पर मालगाड़ियों, इसके अलावा ट्रेनों का जो लोड है बहुत ज़्यादा है और बीच बीच में ब्लॉक लेना पड़ेगा तभी काम हो पाएगा। इस वजह से इसमें थोड़ा सा समय ज़रूर लगेगा। तो एक खूबसूरत सा नज़ारा इलेक्ट्रिक लोको के द्वारा दुर्ग-नौतनवा एक्सप्रेस ट्रेन का। तो इसके पहले भी मैंने आप लोगों को बस्ती प्रयागराज एक्सप्रेस ट्रेन का वीडियो बनाकर दिखाया था कि वो इलेक्ट्रिक लोको के द्वारा संचालित होने लगी। और थोड़ा सा गौर कीजिए तो लगभग जितनी भी यहाँ से ट्रेनें जा रही हैं इलेक्ट्रिक लोको से, वो वेब सेवन के द्वारा जा रही हैं। और अब देखना होगा वेब फाइव के द्वारा इलेक्ट्रिक लोको के द्वारा संचालन किया जाएगा या वेब फोर के द्वारा भी, क्योंकि मैंने आप लोगों को अयोध्या कैंट से वेब फोर लोको का व्यू भी दिखाया है, इसके अलावा वैग नाइन का भी दिखाया है, वैग सेवन का भी दिखाया है और वेब फाइव का भी। तो ये एक छोटा सा वीडियो था दुर्ग-नौतनवा एक्सप्रेस ट्रेन का। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आप लोग भी हमें वीडियो भेजना चाहें तो भेज सकते हैं। मेरा व्हाट्सअप नंबर वीडियो की शुरुआत में दिया हुआ है, वहाँ से नंबर लेकर व्हाट्सअप के माध्यम से वीडियो भेज सकते हैं। वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को शेयर कीजिएगा, दुआओं में याद रखिएगा, अपना ख्याल रखिएगा। अगले वीडियो में मिलेंगे एक नई अपडेट, एक नई जानकारी के।